नदी धरती पर पानी का हस्ताक्षर है और इस हस्ताक्षर को स्थायी बनाने के लिए कुछ प्राकृतिक पैरामीटर्स लगते हैं। उसमें रेत बहुत इम्पोर्टेंट है, प्रवाह बहुत इम्पोर्टेंट है और जीवन बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर हम रेत का खनन करते हैं और वो अवैज्ञानिक होता है तो उसका असर जो जीवन नदी में पनप रहा है उस पर पड़ता है, वो समाप्त होता है। दूसरे प्रवाह पे असर पड़ता है, प्रवाह बहुत जल्दी ख़त्म होने लगता है तो नदियाँ सूखने लगती हैं। तो नदी के लिए जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्राकृतिक घटक हैं उसमें रेत है, पानी है और जलीय जीवन है। नदी से रेत निकालना और पानी को, पर्यावरणीय प्रवाह को निकालना लगभग ऐसा है जैसे मानव शरीर में से पूरे रक्त को निकाल लेना, उसके बाद में जैसे शरीर, मृत शरीर बच रहता है, वैसे ही नदी जो है वो मृत रूप में बची रहती है, फिर वो अपना कुदरती दायित्व जो है वो पूरा नहीं कर पाती है। इसके बाद में ये जो नदी है, ये आज से पचास साल पहले, सौ साल पहले जो नदियाँ हुआ करती थी, इन सारी नदियों में जो पानी बहता था उसमें किसी भी तरह की गंदगी नहीं होती थी। उसमें कई प्रकार के जलचर पाए जाते थे, जलीय जीव पाए जाते थे। उदाहरण के लिए होशंगाबाद में एक पातल नाम की मछली पाई, जानवर पाया जाता था जो गंदगी को चंद चंद सेकंड में ख़त्म कर देता था। आज पातल वहाँ नहीं है। ये परिवर्तन इसलिए आया है कि नर्मदा की या किसी भी नदी के पानी में वो गुणवत्ता नहीं बची है जो आज से पचास साल, सौ साल पहले थी। ये केमिकल फार्मिंग के कारण, कारखानों के कारण, नगरों के अपशिष्ट के नदी में सीधे छोड़े जाने के कारण गड़बड़ हुआ है। इस गड़बड़ का जो सबसे बड़ा बुरा प्रभाव हुआ है वो नदी की इकोलॉजी पर हुआ है, नदी की सेहत पर हुआ है और इस तरह से हमारी सारी नदियाँ जो हैं वो सीवर लाइंस बन गई हैं। पिछले पचास साठ साल से हम देख रहे हैं कि नदियों में प्रवाह कम हो रहा है। हिमालय से जो नदियाँ निकलती हैं, जो ग्लेशियर से निकलती हैं, उन नदियों में प्रवाह की कमी जो है नॉर्मली दिसंबर जनवरी के महीनों में, फरवरी के महीनों में होती है। भारत के का जो दक्षिणी हिस्सा है, यहाँ की नदियों में जो पानी की कमी होती है वो गर्मियों के आते आते बेहद हो जाती है। लेकिन ये कमी पचास साल पहले नहीं थी, अब बढ़ गई है। इसके बढ़ने के कारण क्या हो गया है कि नदी में जो जीवन पनपता था वो खतरे में आ गया है, क्योंकि उसके लिए ना तो पर्याप्त पानी है और जो गंदगी आ रही है उस गंदगी के कारण उसका जीना मुहाल हो गया है। तो इस अगर हम नदियों की सेहत सुधारना चाहते हैं तो हमें नदी की जो पुरानी स्थिति थी उसको पाने की कोशिश करना होगा और वो संभव है। आप देखिए, किसी भी बड़ी नदी को जो पानी मिलता है, चाहे वो गंगा हो, चाहे यमुना हो, चाहे नर्मदा हो, उसकी सहायक नदियों से मिलता है। तो सबसे पहले हमें सहायक नदियों को ज़िंदा करना होगा। अगर वो ज़िंदा हो जाती हैं तो वो पानी देने लगेंगी तो बड़ी नदी को पानी मिलने लगेगा। बड़ी नदी को पानी मिलने लगा लगेगा तो उससे और बड़ी नदी को पानी मिलने लगेगा। इस तरह से बड़ी नदी जो है उसमें पर्याप्त पानी हो जाएगा और जब पर्याप्त पानी होगा तो फिर उसकी उसमें गंदगी अपने आप कम होने लगेगी। फिर जो जीवन नदियों में पनपता है वो जीवन भी नदियों के पानी के सुधार के लिए, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए काम करता है। रेत की का जो माइनिंग होता है, खनन जो होता है, उसे प्राकृतिक रूप में बनाए रखने की ज़रूरत है। हम सब जानते हैं कि हर बरसात के बाद में रेत वापस आ जाती है, लेकिन जब वो रेत वापस आती है तो उसमें बांध के नीचे वाले हिस्से में से उतनी रेत नहीं आ पाती जितनी अवरोध ना हो तो आ सकती है। तो एक तो उसकी क्वालिटी में फ़र्क पड़ता है, उसकी क्वांटिटी में फ़र्क पड़ता है, उसके एनवायरनमेंट में फ़र्क पड़ता है। तो रेत को यथास्थिति में बनाए रखने से ही जीवन सबसे ज़्यादा अच्छी स्थिति में होता है।